नमस्कार साथियों, मैं मिस्स साथी वर्मा, आपका अपने इस चैनल आयरुवेद इम्मोर्टर्स में बहुत बहुत स्वागत करते हैं आज हम चर्चा करेंगे जो संगीतक्य हैं, जो अपनी आवाज के लिए सदा सतर पहते हैं तो वो अपनी वाणी को कैसे मद्धूद बनाएं, जानेंगे, जी हैं बच के विशे में बच जिसे की बचा या स्वीट फ्लाइक आ जाता है एक अच्छे बच की जो पहचान होती है, उसमें एक बॉलेटाइल ओयल होता है जिसके कारण वो अपनी विशेश पहचान रखता है, साथ ही साथ थोड़ा सा लालपन होता है अब इसके प्रेगों की बात करें, तो जुकाम या श्वासना इल्का में जलन है, तो बच का कारा प्रयोग करें लगवा के मरी जो प्रभावित हिस्सा है, वह बच के पेश से लेप करें बारिश में भीग गए हैं, शरीर में डल्द होने की संभावना है, तो इसके लिए बच का सेवन कर लें यदि या दश्ट बढ़ाना है, तो शेहत के साथ लें कफ के कारण आखों में जाला या धुंद पढ़ रही हो, तो बारिक पीस कर काजल की तरह लगा ले आपको अपनी वाणी शुद्ध रखना है, तो बच, मुलैठी, सिंधा नमक, हर, सोट, अजमोर, कूट, पिपली और जिर्या ये सब समान मात्रा में पीस कर पाउडर बना लें और घी के साथ इसका सेवन करें ये दान्तों से संबंदिश समस्या है, उनके लिए बच, अजवाइं, चित्रक, सिंधा नमक, सोट और समभालू ये सब समान मात्रा में लेकर पाणी के साथ पीस लें और थोड़ा गर्म करके मुँ में कुले के रूप में थोड़ी देर रखें और फिर मोध हो लें यदि दान्त हिल रहे हो तो बच और तिल को धीरे धीरे चपाते रहें जिन्हें मिरगी की समस्या है वे बच पाउडर करीब 0.4 ग्राम को शहत के साथ दिन में दो बार लें ऐसा आप यदि 12 दिन तक पिलेते हैं तो परिणाम आपके सामने स्वयम आजाएगा यह जानकारिया अच्छी लग रही है तो कमेश द्वारा हमें अवगत कराएं और लोगों के साथ शेयर करें और चैनल पर बने रहने के लिए सुब्सक्राइब नोटिफिकेशन को अन कर लीजे और अपना अमूली समय देने के लिए थैंक यू वरी मच चलिए फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार